फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जिसे हम नॉर्मल सब्ज़ी के साथ नहीं बनाएँगे, लेकिन आजकल ये सब्ज़ी काफ़ी ट्रेंड में है और बहुत ही सारे लोगों की फेवरेट होती जा रही है, क्योंकि इसे बनाना भी आसान है और खाने में तो गज़ब का टेस्ट करती है। तो चलिए झटपट से स्टार्ट करते हैं रेसिपी। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दें।
नमस्कार दोस्तों, मैं कल्पना माहेश्वरी अपने चैनल MAHESHWARI RASOI में आप सभी का स्वागत करती हूँ।
तो सबसे पहले हमें बनाएँगे इसकी ग्रेवी। उसके लिए दो बड़े साइज़ के प्याज, दो शिमला मिर्च और चार मिर्चें ले लिए हैं। प्याज को अच्छे से साफ़ करके पीस लेंगे और मिर्चों को भी साफ़ करने के बाद में क्यूब में कट कर लेंगे। और ये लीजिए, प्याज को साफ़ करके मैंने एकदम बारीक पीस लिया है और साथ ही चार टमाटर थे बड़े साइज़ के, उसकी प्यूरी बना लिया है। पाँच छः कलियाँ लहसुन की और एक इंच अदरक का टुकड़ा लेके उसे भी पीस लिया है। और जो शिमला मिर्च थी उसे अच्छे से साफ़ करने के बाद में इस तरीके से छोटे छोटे क्यूब में कट कर लिया है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं सब्ज़ी बनाना। उसके लिए गैस ऑन करिए, कढ़ाई रखी और उसमें डाल दिया एक टेबल स्पून जितना देसी घी। फ्रेंड्स, आप चाहें तो नॉर्मल कुकिंग ऑयल में बनाएं, आप चाहें बटर में बनाएं, लेकिन इसका जो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है वो देसी घी से आता है। और घी गर्म हुआ, उसके अंदर डाल दिया जीरा। फ्रेंड्स, इस सब्जी में हम इस समय कोई खड़े मसाले का यूज़ नहीं करेंगे, बस दो हरी इलायची डालेंगे, जिसको इस तरीके से बस तोड़कर मुंह खोल दिया है, जिससे उसका सारा फ्लेवर अच्छे से निकल कर आएगा। ये सब्ज़ी बहुत तीखी अच्छी नहीं लगती है, एकदम सौंधी सी सब्ज़ी होती है, खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। और उसमें डाल दी वो जो हमने मिर्ची ली थी, उसे बीच से चीर लिया और बस उसके बाद ऑयल में डाल दिया। आप अगर तीखा कम खाते हैं तो इसमें जो बीज होते हैं उन्हें निकाल दीजिए और जो प्याज की प्यूरी बनाई थी वो भी डाल दी। और उसके बाद हम बिल्कुल अच्छे से इसे भूनेंगे। आप कोई भी सब्ज़ी बनाएं, मसाला जितना अच्छा भून जाता है ग्रेवी का टेस्ट उतना ही बढ़िया आता है। और वो हमने जो जिंजर गार्लिक का पेस्ट बना कर रखा था अब वो भी डाल देंगे और इसे अच्छे से चलाएंगे, जिससे लहसुन का कच्चापन दूर हो जाएगा, तभी सब्जी में बढ़िया सा टेस्ट आएगा। फ्रेंड्स, अगर प्याज और लहसुन नहीं खाते हैं तो कोई इशू नहीं है, स्किप कर दीजिए और बिना प्याज लहसुन के बनाइए। सिर्फ टमाटर से बनी हुई भी ये सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी लगेगी और प्याज लहसुन खाते हैं तो ज़रूर डालिए। अब ये साथ ही मैंने ले लिए हैं पंद्रह बीस काजू और दो टेबल स्पून जितने मगज़ यानी कि खरबूजे के बीज, जिसे एकदम गर्म पानी में मैंने आधा घंटे के लिए भिगो दिया है और इसकी हम प्यूरी बनाकर तैयार कर लेंगे। और अब हमने टमाटर में डाल दी वो शिमला मिर्चें, जिसे इस तरीके से बारीक बारीक कट करके रखा था। शिमला मिर्च और टमाटर बढ़िया से पक जाएं, इसके लिए हम डाल देंगे इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक। तो चलिए बाकी के मसाले भी डाल देते हैं। ये लिया वन फोर टी स्पून जितना हल्दी पाउडर। साथ ही हम सब्जी में डालेंगे कश्मीरी वाली लाल मिर्चें, इससे कलर तो बहुत अच्छा आएगा, तीखी कम होती है। और ये लिया एक टेबल स्पून जितना सूखा धनिया पाउडर। और ये लिया थोड़ा सा गरम मसाला। इस समय गरम मसाला डालेंगे तो सब्जी में औसम टेस्ट आएगा। बाकी का गरम मसाला हम बाद में यूज़ करेंगे, इसलिए इस समय मैंने बस बिल्कुल थोड़ा सा डाला है। और सबको अब अच्छे से भून लेंगे।
ग्रेवी को जितना अच्छा आप भून लेंगे, सब्ज़ी का टेस्ट उतना ही ज़्यादा बढ़ता जाएगा, क्योंकि इस इस तरीके की जो हैवी सब्जियाँ होती है, इसमें जो मेन टेस्ट होता है वो ग्रेवी का होता है। ग्रेवी अच्छे से पक जाए इसके लिए मैंने इसे कवर कर दिया। आज मैं जो सब्ज़ी बनाऊंगी वो कॉर्न के साथ बनाऊंगी। मैंने कहा था ना, इसमें हम नॉर्मल सब्ज़ी यूज़ नहीं करेंगे और इसे मैंने करीब दो सीटी लगाकर उबाल लिया है। और देखिए बिल्कुल अच्छे से ये कॉर्न पक चुके हैं, फ्रोज़न थे, पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता। और ये देखिए ग्रेवी भी हमारी जो तैयार हो रही थी वो बढ़िया सी पक चुकी है। इस समय ग्रेवी काफ़ी छींटे मारती है तो अच्छा है आप कवर करके ही पकाएं। और तो चलिए ग्रेवी में भी देखिए मस्त अब बढ़िया सी पकने लगी है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं ये दो टेबल स्पून जितना क्रम्बल किया हुआ पनीर। इससे सब्जी में बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आएगा, कलर भी बहुत ही अच्छा हो जाएगा और हैवी सब्जी होती है इसलिए इसमें हमें पनीर, मावा, दूध ऐसी कई सारी चीज़ें डालनी होंगी, तभी सब्जी में प्रॉपर टेस्ट आएगा। और पनीर को डालकर एक मिनट चलाया और उसके बाद हमने इसमें डाल दिए वो कॉर्न जिसे हमने उबाल कर रखा था। ये चिली मसाला कॉर्न जो होती है सब्जी खाने में तो बहुत ही टेस्टी होती है, बनाना बहुत ही आसान होता है और आप इसे सिर्फ पाँच से सात मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। और बस अब हम इसमें डाल देंगे एक कप जितना दूध। ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पतली नहीं होती, यानी झोल बहुत ज़्यादा नहीं होता है, थोड़ी लटपटी सी सब्ज़ी होती है। तो आप इसे रोटी, पराठे, चपाती, नान, चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और ये लिया दो टेबल स्पून जितना मावा, वो भी डाल दिया। फ्रेंड्स मावा नहीं है तो आप इसमें फ्रेश मलाई डाल सकते हैं, क्रीम डाल सकते हैं और मावा है तो बहुत ही बढ़िया है, वरना बिना मावा के भी बना लीजिए तब भी बढ़िया बनेगी। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे वो काजू और मगज़ का पेस्ट। फ्रेंड्स काजू नहीं डालना चाहते तो सिर्फ मगज़ डाल दीजिए, तब भी बढ़िया बनेगी। आप पोस्त या खसखस भी डाल सकते हैं। और ढककर सब्जी को दो मिनट पकाया और देखिए सब्जी बढ़िया सी पकने लगी है। अब कवर करके हम इसे करीब पाँच मिनट छोड़ देंगे। और ये देखिए पाँच मिनट में सब्जी बढ़िया से पक चुकी है। और जो कश्मीरी मिर्च का लाल कलर था आप देख सकते हैं क्या बढ़िया लग रहा है। और ये डाल दी थोड़ी सी कसूरी मेथी अच्छी खुशबू के लिए। और ये डाला खूब सारा हरा धनिया जिसे एकदम बारीक कट कर लिया है। देखिए एकदम बढ़िया सी सब्जी बनकर तैयार है। बनाने में बहुत ही कम मेहनत लगती है, पर सब्जी का जो स्वाद होता है वो लाजवाब होता है। और ये लास्ट में डाला वन फोर टी स्पून जितना गरम मसाला और वन फोर टी स्पून जितना ही अमचूर पाउडर, क्योंकि हमने इसमें टमाटर का यूज़ भी किया है। और ये डाल दिया थोड़ा सा काला नमक, इससे सब्जी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। आप कोई भी हैवी सब्जी बनाएं उसमें कसूरी मेथी और काला नमक ज़रूर डालें, इससे टेस्ट काफ़ी इन्हेंस हो जाता है। और ये लीजिए बहुत ही टेस्टी सी हमारी सब्जी बनकर तैयार है।
जिसे आप चाहें तो घर पर बनाएं और आप चाहें तो किसी के विशेष मेहमान के आने पर बनाएं, सभी को बहुत पसंद आएगी। नॉर्मली जो हैवी सब्जियां होती हैं खाने में काफ़ी हैवी लगती हैं, लेकिन ये सब्ज़ी आपको काफ़ी लाइट लगेगी, इसलिए उम्मीद है रेसिपी आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगेगी।
उम्मीद है रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड फैमिली में शेयर करें, चैनल पर नए मेहमान हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.